है गाईज स्वागत है मेरे चैनल इंट्रडे गाई छिवांज बसीन पर सो गाईज यह एक फिफ्थ ट्रेट टॉक की सीरीस है जिस पर आपको मैं मारूती के बारे में बताऊंगा मारूती पर हम चर्चा करेंगे टेकनिकल एनालेसिस के बारे में उसके बारे में उपीनियन कि हैा कि में एक पॉचिशन लेनी हॉर किता नीचे गर सकता है हम दुच रहे हैं कि दास हजार की लेवल से यह 5000 यह 6000 तक आच चुका गाई नीचे गिर सकता है मार्केट के साथ औरनीचे गिर सकता है और हमारे लिए यह long term के लिए best accumulation कब करें कौन से level पर जाके हम इसमें best accumulate position initiate कर सकते हैं मारूती के लिए तो कौन से level तक तूटने तक आप hold कर सकते हैं और अगर वो level तूटता है तो आप उससे position से कब exit करें मारूती से तो सारी आज हम इस video के अंदर बात करेंगे technical analysis पर आपको मैं लेकर जाऊँगा मारूती के charts पर आपको explain कर जाएगा सारा तो guys अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को like जरू कर देना तो guys अगर आपको trade talk की series ऐसे regularly चाहिए हर दो दिन मैं है trade talk की series लेकर आँगा अगर आपको regularly है मेरी trade talk की series चाहिए है तो आप मेरी channel के साथ बने रह सकते है वीडियो के नीचे आपको लाल रंग का subscribe का button दिख जाएगा उसे click करके side में आपको bell का icon दिखेगा bell के icon को दवाएगे तो जो भी मेरी video सबसे पहले YouTube पे आएगी आपको सबसे पहले मिल जाएगी और आप उससे सबसे पहले देखके फाइदा उठा सकते हैं तो बढ़ते हैं चार्ट की तरफ तो गैस देख सकते हैं कि जैसे मैंने मारूती का चार्ट ओपन कर गिरका वाए हम सबसे पहले monthly चार्ट की बारे में बात करेंगे फर weekly फर daily फर hourly उससे हम फर एक conclusion निकालेंगे कि यह particular stock कहां तक गिर सकता है और best by position या accumulation कब start हो सकते हैं आप देख सकते हैं सबसे पहले मैंने weekly monthly चार्ट open करके रखा वाए monthly चार्ट पर आप देख सकते हैं कि 2003 से लेके एक्जक्ट 2019 जो अभी current चल रहा है मैं यह जो वीडियो बना रहा हूं यह मैं वीडियो बना रहा हूं 24 जुलाए 2019 को आप देख सकते हैं कि 2003 से लेके जुलाए 2003 से जुलाए 2019 था यह हम मानके चल सकते हैं कुछ 12 साल में यह एक range के अंदर काम कर रहा था मारूती आप देख सकते हैं मैंने जो भी highs थे सारे highs पर जाके एक trend line draw कर दी और सारे lows पर मिलाके मैं एक trend line draw कर दी तो आप देख रहे हैं यह particular मारूती यहां से up move देता है दुबारा नीचे आता है यहां support देता है trend line को यहां पर इस trend line को resistance phase करता है दुबारा नीचे आता है इसी trend line पर आप देख सकते हैं कि यह दो साल तक consolidate करा है और उसके बाद फिर इसने एक up move दी है और आप up move देख सकते हैं कि up move इसने कित्ती late दी है हम कह सकते हैं 2014 से लेके 2018 चार साल में यह अपने support की trend line को छूके अपने resistance की trend line तक गया जो कि आप देख सकते हैं 10,000 का level है exact 10,000 का level है so अब किस तरीके से काम होगा guys 2018 पर इस particular stock ने high भारा था पर देह सकते हैं मुझे जो अब estimate लग रहा है कि यहाँ से पाटिग crypto stock है वो दोबार है अपनीativus trend line पर support लेनी कुशिश करेगा यहाँपर जो हम् देख रहे हैं कि यहाँपर जो support लेनी कि कुशिश करेगा तो मुझे लगता है कि यह trend line का support आ रहा है मारुती फॉर एक्जामपल अभी ट्रेट कर रहा है 5800 पर तो सबसे बहले हम एक्विलेशन की बात करते हैं मंध्ली चाट को देख पर एक्विलेट हमें कब करना है जब मारुती आजाएगा 5500 पर सबसे पहले हम एक पर्फेक्ट नहीं पता लगा सकते हैं कि वह पर्टिकुलर स्टॉक कहां तक गिर सकता और कहां से बाउंस कर सकता है तो हम एक एस्तिमेट लेकर चलते हैं 500-500 पॉइंट के लिए मारुती में सबसे पहला अगर आप एक एक्विलेशन बनाना चाहते हैं तो हो एक्विलेशन तब बनाईएगा 5500 पर दबाता है जैसी अगर आपको मारुती 557 मिलकर आप एक्विलेशन मारुती यह बना सकते हैं तब आप मारुती कर सकते हैं मारुती पे और नेक्स्ट है 4500 यह 1500 पॉइंट की रेंज में आपको बता रहा हूं 5500, 5000 और 4500 यह 1500 रुपे की रेंज के अंदर मारुती को एक्विलेट कर सकते हैं और वहां से आपके लिए मारुती लॉंग टम के लिए एक बेस्ट बाई बन जाएगा चार से पाथ साल अगर आप इसे होल्ड करेंगे तो वह 4500 का शेर आपको ग्यारा हजार बारा हजार तक के लेवल्स भी दिखा सकता है जादा तर जितने भी ऑट सेक्टर के बात करें आप कोई भी स्टौ का नाम ले लिए वह पर्टिकुलर स्टौक अपने हाइस से बहुत नीचे आचके है 200 दिन के मुविंग अवरेज resistant के नीचे ट्रेड कर रहे हैं हम कह सकते हैं कि बहुत count of week है और यह शायद 6 महीने साल और चल सकता है आप अभी इसमें position को accumulate ना करिए क्योंकि यह और नीचे जा सकता है आप 5800 पर चल रहा है न आपको यह नहीं बुलूँगा आप अभी करिए जब भी आपको 500-500 की dip मिले आप अरुती को accumulate करिए ज्यादा positions hold करिए और वहां से आप अपनी position को initiate करिए 4,500 एक strong strong support है 5,000-4,500 जहां से मारुती एक reversal दे सकता है और वहां से हम कह सकते हैं कि मारुती में एक upside movement start हो सकता है जिस तरीके से में आपको कह रहा है upside movement start हो सकती है आप देख सकते long term channel जो यह बना है यह long term channel मुझे नहीं लगता कि यह यहां पर down side की तरफ तोड़ने की कोशिश करेगा और मुझे नहीं लगता कि मारुती इतना तो heavyweight counter है auto sector के अदर वो चार इस नीचे की side को तोड़ने की कोशिश करेगा of course मुझे लगता कि मारुती अगले time में जब यह resistance की तरफ बढ़ने की कोशिश करेगा तो मुझे लगता है यह upper side में target को तोड़ दे range को तोड़ दे और वहां से ऊपर चले जाए so guys best trade आपको accumulation के लिए बता दिया है कि कब buy करना है 4500 से 5500 के बीचे 5800 है वेट करिए आपको एक अच्छा खासा profitable trade जरूर यह देखे जाएगा weekly chart की तरफ बढ़ते हैं weekly chart में अब हमें क्या suggest कर रहा है किस तरीके से काम हो रहा है अब देख सकते हैं यह particular जो मारूती है इसने यहां से एक up move देना शुरू करी थी कौन से 5000 के level से 5000 के level से हमने देखा था कि यह particular counter कहा तक आ गया था 10,000 के level तक आइस हम एक चीज और चेक करते हैं फिबुनाची में शयाद हम एक interesting चीज और देखने को मिल जाए जी गाइस एक सेटिंड काई तो यहां पर तो फिबुनाची में कोई भी trade नहीं बन रहा है तो हम फिबुनाची से तो exit कर जाते हैं तो फिबुनाची में तो हमें कोई pattern नहीं दिख रहा हम अपने simple pattern की तरफ बढ़ते हैं अब आप देख सकते हैं यहां से particular stock उपर गया नीचे आया नीचे इसने थोड़ा बहुत एक base बनाया दुबारा उपर गया और अपना double top बनाया 10,000 के level पर हमने देखा था कि मारुती पर double top बनाता है डबल टॉप बनाने के बाद particularly stocks करते क्या है वो करते यह हैं कि जब भी double top बनाते हैं तो वो अपने bottom की तरफ बढ़ना शुरू कर जाते हैं मैंने आपको अभी भी का है कि हम एक perfect range नहीं पता लगा सकते हैं कि हम परफेक्ट spot market के अंदर या stock के अंदर नहीं पता लगा सकते कि कहां से वो गिरेगा या कहां से वो up move देना शुरू करेगा कहां से वो reversal आ सकता है best यह बुलना रहेगा हम कह सकते हैं कि मैंने आपको range बताई है जो बताई है 5500 से लेके 4500 तक हो सकता है कि यह 5000 से reverse कर जाए और दुबारा move शुरू हो जाए 5000 को तोड़के हम देखे कि double bottom को भी इसने तोड़ दिया है हम एक deep हम कह सकते breakdown देखने को मिल जाए और यह beer phase में चले जाए है beer phase में तो हम कह रहे है कि अभी भी है पर और beer phase में चले जाए पर हो जाए कि 4500 से शायद reverse कर जाए हम कोई भी accumulation नहीं निकाल सकते कोई भी result नहीं निकाल सकते सो बेस्ट ट्रेट यह रहाए गया कि आप हर टाइम फ्रेम पे इस particular कोई भी stock के अगर आप long time के लिए buy के लिए सोचते है तो आप हर टाइम फ्रेम में उससे सोचेगा तभी आप एक best result निकाल सकते है सो गाइस अभी जो मेरे expectation यह है कि वो है कि यह 4000 यह सौरी 5000 के level तक जाएगा सौरी हम देख रहे हैं कि यह 4800 का इसका double bottom है तो 4800 तक यह जा सकता है अब दूसरी बात weekly chart में आप देखिएगा particular stock 10,000 से नीचे आया नीचे आने के बाद यह कहां तक आया 6500 तक 6500 तक हमने देख सकते हैं कि यह एक channel के अंदर चला गया था गिरावट आने के बाद इसने एक थोड़ा बहुत correction आने के बाद थोड़ा आपने देखा कि यह consolidation में चला गया consolidation में कि इसने range बना दी आप समझ गए होंगे कि मैं किस pattern की बात कर रहा हूँ guys यह एक penant pattern है bearish penant pattern है so guys bearish penant pattern का मतलब यह है मैं आपको एक बड़ दुबारा इसमें explain कर देता हूँ यह particular stock नीचे गिरता है नीचे गिरने के बाद हम देखते हैं कि यह एक consolidation में चले जाता है जी guys आप देख सकते हैं stock नीचे आया वहाँ पर हम देखते हैं कि इतना गिरनावट के बाद यह consolidation में चले जाता है यहाँ पर यह consolidate करेगा अपने resistance को टेस्ट करेगा support पर आएगा resistance को टेस्ट करेगा support पर आएगा और हम कह सकते हैं कि 90% जब कोई particular stock उपर से नीचे आता और ऐसे range में चले जाता है तो वो नीचे की तरफ ही तोड़ता है और जब यह नीचे की तरफ तोड़ता है तो हम कह सकते हैं कि continuation pattern चला गया continuation pattern का मतलब यह है कि stock नीचे आया थोड़ा बहुत consolidate करा फिर नीचे चला गया वही हम देख रहे हैं कि हमें इस particular मारूती के अंदर देखने को मिला मैं इससे थोड़ा zoom करता हूँ आपको पता चल जाएगा देखें guys stock नीचे आया थोड़ा बहुत consolidate करा और उसने आज इस range को तोड़ दिया हमने देखा previous week में उसने इस range को तोड़ दिया था range को तोड़ने के बाद हमने देखा कि आज के week में जो हमारा यह जो आज का week चल रहा है आज के week में इस candle ने जो high मारा है आप यह देख सकते हैं यह इस week का candle है इस week का जो high मारा है वह exact इस support की trend line को चुआ है और वहाँ से मारे ले एक best buy बनता था support की trend line का high जो है वह है 6000 का level so guys आप देख सकते हैं कि 6000 के level को उसने चुआ आप देख सकते हैं exact trend line को उसने support को चुआ और वहाँ से एक दुबारा fall आ गई so अगर आप trend line पे इसने हमें एक buy selling का level जरूर दिया आप देख सकते हैं हमारे लिए अब आप देख सकते हैं कि यह एक bearish phase में चला गया है इसने continuation pattern बना दिया so अब हमें किस तरीके से trade लेना है अब हमें इसके targets find करने होंगे कि यह कहां तक जा सकता target find करने के लिए जैसा कि मैं आपको bearish peanut pattern या bullish peanut pattern में बताया था का target कैसे find करते हैं यह जो एक गिरावट आई है गिरावट के बाद यह जो range में गया है इस range से पहले जो इसकी गिरावट थी उसका हम difference लेंगे और वहीं से जो इसने यहां से गिरावट दिखाएगा उसका एक difference लेंगे सो हम बढ़ते हैं अब देख सकते हैं कि यह इसका जो हाय था वो दस हजार के लेवल था इसका जो गिरावट है वो है 8400 यानि कि हम आनके चल सकते हैं कि अराउंट 1600 पॉइंट की गिरावट है 1600 पॉइंट की गिरावट है अब हम आनके चल सकते हैं एक सेकिन आप वेट करिये मैं इसे थोड़ा estimate ले लेता हूं यह मुझे लगता है सही नहीं बनी है हाँ इसकी जो गिरावट है वो है 1800 पॉइंट की आप देख सकते हैं यह स्टॉक कहां से गिरावट कहां तक आ सकती है अगर 6000 में से 1800 पे माइनस करते हैं तो वो आ सकता है 4200 आप समझने में आपको क्या का है 4200 तक आ सकता है 4200 तक हमारा तो टागेट है अगर यह पर्टिकुलर स्टॉक यहां से फॉल करता है तो इसका नेक्स तागेट 1800 पॉइंट की रैली हो सकती है और 1800 पॉइंट की रैली मुझे लगता है 4200 तक इस पर्टिकुलर काउंटर को लेकर जा सकती है अब हमने देखा हम वीकली मंतली चार्ट में चलते हैं मंतली चार्ट में हमें सजेस्ट कर रहा है कि 4500 400 तक ही यह जा सकता है उसके नीचे नहीं गिरेगा देखा हम वीकली चार्ट में पहुंचे हैं तो वीकली चार्ट हमें क्या सजेस्ट कर रहा है कि एक सेगेंड यह ना थोड़ा नहीं बना है तो हम एक एस्तीमेट नहीं ले पा रहे है तभी मुझे लगता है हम गलट टागेट ले पा रहे हैं अब आ गया, so high देखते हैं, high आ रहा है, 9959, 10,000 हम एस्टीमेट माल लेते हैं, और इसका माल लेते हैं 8400 का, जी गाइस, तो यह 1600 पॉइंट का डिफरेंस है, तो अगर हम 6000 से 1400 पॉइंट का, sorry, 1400 पॉइंट का डिफरेंस लेते हैं, 1600 पॉइंट का डिफरेंस लेते हैं, तो आता है वो 4400 पे, या 4500 पे, क्योंकि हम एक एस्टीमेट लेकर चल रहे हैं, तो हम 4500 मान के चलते हैं, अब हम मारूती के मंतली चार्ट में गए, तो मंतली चार् तो आप बात करते हैं तो आरसाई में भी आप देख सकते हैं कि यह पैटन जैसी कंपलीट होगा जैसी हमारा मथली चार्ट के सपोर्ट में आ जाएगा sorry guys so हम कह सकते हैं कि यह एक bearish phase में है अगर हम बात करते हैं RSI की तो RSI में भी आप देख सकते हैं कि यह particular RSI यहां से नीचे गरा नीचे गरने के बाद ही एक range में गया इस range को इसने तोड़ दिया range में तोड़ने के बाद आप देख सकते हैं इस point पे एक बर इसने उपर की side हमें यहां पर buy signal दिया था और दुबारा यही नीचे गर गया था तो गई यह क्या suggest कर रहा है मंतली chart में हमें क्या suggest कर रहा है कहा support है long term 4,500 यह pattern का target कहा तक आ सकता है 4,500 तो हमारे लिए एक best buy बन गया 4,500 यानि कि 5,800 पे यह trade कर रहा है यह 4,500 तक आ सकता है यानि कि कित्ती की fall गिरा सकता है यह अभी 1100 point की और गिरावट हम मारुती में देख सकते हैं मैं यह नहीं कह रहा इसकी यह 15 दिन के आ जाएगा एक महीने के अंतर आ जाएगा इसको time लगेगा यह 4 महीने लगाएगा 5 महीने लगाएगा 6 महीने लगाएगा और हलके-लके नीचे जाएगा उसके बाद हलके-लके consolidation में ऊपर की तरफ बढ़ेगा फिर नीचे आएगा अब देख सकते हैं गाई कि मैं आपको दिखाता हूँ यह particular stock जब यहां से यहां नीचे गिरा तो उसके बाद यह जो गिरावट आई है इस गिरावट का 50% इसने रिकवर कर दिया फिर गिरावट आई है तो होगा यह यह दुबारा नीचे आएगा फिर एक हलके-लके 50% की रिकवरी आईगी फिर अलके-लके-लके नीचे आएगा फिर 50% की रिकवरी आएगा फिर अलके-लके नीचे आएगा सो यह भाट टाइम लेगा पर 4,500 पे वीकली चार्ट पे भी एक लॉंग टम सपोर्ट है और एक पैटर्न का अट सपोर्ट है और मंथली चार्ट पे भी एक 4500 बेस अब बढ़ते हैं डेली चार्ट की तरफ डेली चार्ट पे क्या सेजस्स कर रहा है आप देख सकते हैं कि मैंने यह एक यह आगा केर्ट आप देख सकते हैं कि 2018 इसमें नहीं तोड़ा था यह मैं एक सब्सक्राइब कर देख सकते हैं कि यहां सपोर्ट लिए दूसरी है कि यह ऐ शॉपोर्ट तीसरी बार सपोर्ट लिया, चौती बार सपोर्ट लिया, पाच्छी बार सपोर्ट लिया और अब आप देख सकते हैं इसने किस तरीके का काम करा यहाँ पर इसने सपोर्ट लेने की कोशिश करी और हमने देखा अगले दिन ब्रेकडाउन देखने को मिल लिया यानि कि यह कौन से लेवल है, 6300 का लेवल है, 6300 के लेवल को जाके इसने एक, हमने देखा एक फॉल आई, और फॉल आने के बाद हमने देखा कि इस रेंज को इसने तोड़ दिया, अब हमें किस तरीके से काम करना है, इसमें एक पैटन और डेवलाप हो रहा था, डेली चार्ट के अंदर, यह एक परफेक्ट पैटन नहीं है, पर हम कह सकते हैं, यह पैटन का काम करेगा, उसके लिए मैं सारी मूविंग एवरिजिस हटा देता हूं, आपको क्लियरली व्यू मिल जायागा इसका, यह पर्टिकुलर स्टॉक यहां से उपर आया, नीचे आया, फिर उपर गया, अब देख सकते हैं, मैं क्या बनाने की कोशिश करा हूं, नीचे आया, यह देख सकते हैं, इसने एक हेटन शोल्डर पैटन बनाया, हेटन शोल्डर यह एक बेरिश हेटन मारूती के अंदर, और वहां पर आप देख सकते हैं, कि एक लॉंग टर्म सपोर्ट है, जहां पर हम देख रहे हैं, कि मारूती का जो निकलाइन है, यह एक निकलाइन कही जाती है, जहां पर यह सपोर्ट ले रहा होता है, इसके शोल्डर और यह, अब देख सकते हैं, कि य इसका जो शोल्डर है, शोल्डर का जो डिफरेंस है, वहां तक हम गिरावट एस्टिमेट करते हैं, अब देख सकते हैं, इसका शोल्डर है, 7200, और इसकी जो निकलाईन है, हम मान रहे हैं, 6300 की, यानि कि हमान के चल सकते हैं, अराउंड 900 पॉइंट का, तो 900 पॉइंट की गि करके चल सकते हैं, कि ये 5400 तक जा सकता है, या 5500 तक जा सकता है, अभी कहां ट्रेट कर रहा है ये काउंटर, 5800 पे और कहां तक की जाने की चापैसिटी है, ये लाइंग तक, यह और गिरावट दिखा सकता है, तब ही हम कहेंगे कि ये पर्टेकुलर पैटन का कम्पलीट हो आपको बताया है, इस पर्टेकुलर पैटन कम्पलीट हो जाएगा, हम पैटन का टागेट कम्पलीट हो जाएगा, तो ये यहां से भी रिवर्स कर सकता है, मैं आपसे ये नहीं कह रहा है, कि ये एक दम से नीचे जाएगा, अब देख सकते हैं, इसको किता टाइम लगा था उपर जाने में, देख सकते हैं, चार साल लगे थे इसको उपर जाने में, तो हो सकता है, ये हलके-लके नीचे आएगा, आप देख सकते हैं कि कैसे इसने अपनी मंतली चार्ट की रेंज को तोड़ा है, ये देख सकते हैं, 6300 पे, देख रहे हैं आप, मंतली चार्ट पे भी तक यह इस लेवल पे 6300 के लेवल पे support लेते रहा है यह मारुपी आप देख रहे हैं कैसे आप daily chart से monthly chart से weekly chart से एक conclusion निकाल लेते हैं कि कहां support है आप देख सकते हैं कि 6300 का level इसने तोड़ा और हमने देखा था कि वहां से गिरावट आई है अब इसकी गिरावट का जो target है वो है 5500 5500 से एक up move दे सकता है तो 5500 के accumulation सबसे पहले अपनी buying बना सकते हैं 5500 का level तोड़ता है तो हम क्या सकते हैं कि next target इसका 5000 रहेगा और फिर next target जो ultimate target 4500 कराएगा तो अभी आप अगर इसमें आपको थोड़ी बहुत up move दिलती है तो आप इसमें एक shorting position initiate कर सकते हैं अब दूसरी बात जाइस मारुती के इंदर बहुत से patterns develop हो रहे हैं मैं देखने की ज़रूरत है बस अब देख सकते हैं कि इसमें क्या continuous red candle बनी है से हम कहते है falling three method pattern falling three method pattern यह continuous इसने तीन गिरावट दिखाई तीन गिरावट दिखाने के बाद हम देखते हैं कि एक particular यहां से consolidation में चला गया फिर हमने देखा कि यहां से 3 गिरावट आई फिर हम देखते हैं यह consolidation में जा रहा है so guys हो क्या रहा है हो यह रहा है कि यह एक pattern develop करने की कोशिश कर रहा है यह pattern develop करने की कोशिश यह कर रहा है कि यहां से एक Fibonacci retracement आपको draw करके दिखाता हूं यह जो इसकी up move होगी यह 50% या 61 या 38% होगी अब देख सकते हैं Fibonacci की exact मैं कह रहा हूं जी guys stock यहां से नीचे गिरा अब यहां देखे 38.2% retracement level पे exact इसने अपना support लिया resistance phase करा और दुबारा नीचे आ गया अब मैं इस तीन candle की बनाता हूं इस तीन candle की हम देखेंगे जी guys आप देख सकते हैं कि 61.8% retracement level पे इसने अपना high मारा और high मारने के बाद हम देख रहे हैं दुबारे नीचे आ रहा है तो क्या suggest कर रही है यह suggest कर रहा है कि अब यह एक pattern बनाने की कोशिश कर रहा है जो एक regularly pattern form हो रहा है हम देखने है एक pattern का इसने breakdown दिया इसने पहला pattern बनाया तो यह मारुती पे एक हम कह रहे हैं कि downtrend अभी शुरू है 6,300 पे अगर आपको कभी भी मिलता है 6,300 के आसपा 6,000 पे मिल जाए 6,100 पे मिल जाए तो 6,300 का stop loss लगाके आप मारुती को short करके चलिए आप चार महीने पांच महीने आगे का future लेकर आप sell कर सकते हैं और आगर आप इसे short करके चलेंगे तो आपको ultimate results इस मारुती के अंदर देखने को मिल सकते हैं और ultimate profits आपको इस मारुती के अंदर देखने को मिल सकते हैं selling करके तो अभी यह continuous pattern बना चुका है तीन गिरावट एक उच्छाल तीन गिरावट एक उच्छाल फिर तीन गिरावट फिर हम देखेंगे 38% फिर बुनाची गया 50% या 61% फिर एक गिरावट तो ऐसे करते करते यह हलके लिके जाते जाते हम देखेंगे कि यह 4500 तक पहुंचेगा अब आपको clearly view मैंने बता दिया है कि किस तरीके से काम हो रहा है हम आर्ली चार्ट में लेकर चलते हैं कि आप 4-5 दिन का एक trend निकाल सकें तो अब आर्ली चार्ट में देखेंगे तो यहां पर एक यह channel के अंदर trade कर रहा है particular मारूती हम देखते है channel पे यहां पर इसने अपर साइड में resistance फेज कर रहा अपर साइड के चैनल के resistance पे 50 दिन का आर्ली चार्ट में moving average भी था तो मुझे लगता है कि यहां से गिरावट हम देख सकते हैं मारूती के अंदर गिरावट की बात मैं कप करूँगा जब यह particularly इस level को तोड़ देगा देख सकते हैं जहां पर यह बार बार अपना base बना रहा है जैसी इस level को तोड़ता है वहां पर भी हम अपनी buying position initiate नहीं करेंगे मैं आपके भरुग जाई दुबार दिखाता हूं यह level है 5790 का level और एक यह level है 5765 का level कुछ 35 point का difference है जैसी level break करता है हम wait करेंगे कि जब तक यह level break ना करें जैसी यह 5765 का level जैसी break करता है और दो red candle हम देखते हैं उसके नीचे बनती है आरली चार्ट की बात करना होगा इस तो हमारा stop loss क्या होगा 5790 का और हमारा target क्या होगा 5600 का अब मान के चल सकते हैं मैंने आपको stop loss कित्तेगा दिया 50-60 point का target आपको मैं कित्तेगा दे रहा हूँ 100-500 point का सो यह होता है कि एक estimate निगल के आता है सो आपको मैंने clearly मारूती के इंदर आली चार्ट में भी बता दिया किस तरीके से trade लेना है monthly chart weekly chart daily chart हर pattern हमें एक चीज सजेस्ट करता है कि कहा support बन रहा है long term का अब मैंने आपको दिखाया था वाई कि आप देख सकते हैं मैंने आपको सिर्फ यहां पर एक trend आपने खुद estimate कर लेते हैं कि 6300 पर यहां पर एक support है जो line बनी थी long term support line थी एक साल की जैसे इसने break कर दिया और तभी मैं जब monthly chart पर आपको लेकर गया तो मुझे पता चला कि यह तो 10 महीने से यह आपर इस level को break नहीं कर रहा और इसने upbreak करा तो हलके हलके अगर हम सब find करने जाएंगे न अगर हम सिर्फ trend line का use करेंगे तो हम अच्छा खासा profit earn कर सकते हैं और long term charts को या short term charts को find कर सकते so guys अगर आप मेरे channel के साथ बने रहेंगे so आप इसमें सबसे ज़्यादा फायदा उढ़ा सकते हैं आप trend lines pause करके मेरी video को trend line को draw करिये और आप एक अच्छा खासा estimate निकाल देगे यह मेरी trade talk की series यह 5th trade talk की series थी भारूती की उपर अगर आपको मेरी first second third fourth भी जाननी है so आप म मेरे इस video के नीचे description पे उन 4 stocks का link दे दिया है जिस तरीके से मैंने यह समझाया है उस तरीके से मैंने उन्हें समझाया है बहुत अच्छे तरीके से समझा रखाए guys तो जाके आप उन्हें जरूर watch करिये और share जित्ता कर सकते हैं उत्ता share करिये अपने दोस्तों में share करिये उन्हें बताईए कि कहां पर हम अपने एक long term portfolio बना सकते हैं उन 5 stocks यह 5 stocks long term portfolio पे जोडने के लिए best stocks है तो जाईए अपने दोस्तों के साथ share करिये सबसे ज़्यादा share करिये guys और comment section में जरूर मुझे बताईए इस video के comment section में मुझे बताईएगा कि अब आप कौन से अगले trade talk की series के लिए video चाहते हैं मैं वही video आपके ले लेकर आँगा इस कौन से stocks पे आपको doubt है आपको लगता है कि यह stock मेरे portfolio में मुझे loss दे रहा है या बहुत ऊपर जा चुक है मैं exit करूं या ना करूं कोई भी अगर आपको stock पे doubt है तो comment section में लिखिए और जो भी particular stock पे सबसे ज subscribe करके मेरे video को like करिए और मुझे please comment section में ये भी बताएगा कि जो मैं analysis आपको समझाता हूं या आपको अच्छे तरीके से समझाता है या जो मैं आपको तरीका समझाता हूं यह और लोगों से better है कि नहीं है तो guys मैं मिलता हूं आपसे कर लाए अगली video के साथ signing off